ओम शांति। दिसंबर महीने के Patrapushp का आज हम दूसरा क्लास सुनेंगे और ये बहुत सुंदर धारणा युक्त क्लास है हमारी आदरणीय Janki Dadiji का। क्लास का टॉपिक है, क्यों क्या को छोड़ अपने स्वमान की सीट पर सेट रहना, यही याद का सरल उपाय है। क्यों क्या को छोड़ अपने स्वमान की सीट पर सेट रहना, यही याद का सरल उपाय है। हम सबके दिल में यही आशा है कि हम बाबा की याद में निरंतर रहें, लेकिन उसी याद में रहने के लिए हमें कई बार मेहनत करनी पड़ती है। तो दादी उसके लिए हमें सहज विधियां बताती है कि कैसे हम याद को सहज और सरल बनाएं। तो दादी जी कहते हैं, आज बाबा ने याद में रहने के लिए बड़ा सहज और सरल उपाय बताया है। याद में बैठते मक्खी मच्छर आता है तो क्या करें? जरूर भगाएंगे ना, परंतु याद तो नहीं छोड़ेंगे। याद तो अच्छी रही, कुछ भी होता है जरा भी अपसेट ना हो। याद में जैसे स्थूल रूप में अगर कुछ उलझन या कोई विघ्न आता है, जैसे दादी ने कहा मक्खी मच्छर आया, या मान लीजिए सर्दी गर्मी का अनुभव हो रहा है, तो उस अनुसार प्रबंध तो करेंगे, लेकिन याद को नहीं छोड़ेंगे। कुछ भी हो जरा भी अपसेट ना हो। सीट अच्छी मजबूत है, सीट पर सेट है, तो कोई बात आई ऐसे नहीं ये क्यों होता है, ये कहा तो मच्छर बड़ा हो गया, मैं कमजोर हो गई। क्यों क्या में उलझना माना विघ्नों का रूप और भी बड़ा करना। तो दादी कहती है वो बड़े हैं तो आप कमजोर हो गए। इसीलिए मच्छरों सदृश आत्माओं का काम है काटना। मच्छर पैदा भी होते हैं किचड़े से। कौन सी आत्माएं मच्छरों सदृश जाएगी? जो किचड़े से पैदा होती है और काटना जिनका काम है। एक तो किचड़े में पैदा होते और दूसरा काटना अर्थात दुख देना उन्हों का काम है। तो ऐसी आत्माएं मच्छरों सदृश जाएगी। क्यों क्या में आए माना समय गंवा रहे हैं। योग की अच्छी सहज विधि है क्यों क्या में ना जाएं। योग लगाएं या जो हमारे मात पिता सखा शिक्षक है उनके साथ रहने का मजा लें, साथ में रहने का फायदा लें। सर्व संबंध एक के साथ हो।
याद का आधार ही क्या है? हमारे सर्व संबंध एक बाबा के साथ हो। तो दादी कहती है, अगर याद में सहज रहना है तो एक तो क्यों क्या में नहीं उलझना है, दूसरा जो हमारा मात पिता सखा शिक्षक है उनके साथ रहने का आनंद लें, साथ में रहने का फायदा लें, सर्व संबंध एक के साथ हो। बाबा ने हमारी माँ बाप बनकर पालना की है। बाबा हमारा हर प्रकार से मन और तन का ख्याल करता है। वो कभी स्वामी बनकर बैठा नहीं है। कमाल है मेरे बाबा की जो इतनी शक्ति भर दी है। बाबा ने इतना सिखाया है, वो जो फाउंडेशन पुराना मजबूत हुआ है वह कितना अच्छा है। हम बाबा के मुख वंशावली बच्चे हैं, तो हमारी स्थिति कैसी हो? कहते ना सन शोज फादर, तो बाबा कैसा है और हमारी स्थिति कैसी है, दोनों को टैली करना है। कहाँ बाबा और कहाँ हम हैं, कितना अंतर दोनों के मध्य है। जो बीच भंवर में फंस जाते हैं उससे निकलने के लिए संगठन बना है, सिर्फ सेवा का प्लान बनाने के लिए नहीं। सेवा क्या है? शुरू में जो बाबा ने नशा चढ़ाया वो नशा सेवा करा रहा है। शुरू में आदि स्थापना के समय दादियों ने कोई सेवा के बड़े-बड़े प्लान्स या कोई मीटिंग्स आदि नहीं की थी, ना उस समय कोई विंग्स के प्रोग्राम बने थे। लेकिन दादियों की स्थिति, उनका जो रूहानी नशा था, उससे आपे ही सेवा होती थी। बाबा ने कभी एक जगह बैठने नहीं दिया। आज दिन तक ऐसा मस्ताना बनाया है। कोई पंछी डाल को पकड़कर बैठ जाए, शोभता नहीं। बाबा कहे बच्ची उड़ती रहो, उड़ाती रहो। धर्म पिताओं का भी पिता हमारा बाबा है, वह एक है, हम सभी लाखों करोड़ों में से एक है। नूरे रतन है, बाबा के नूर में बैठा हुआ रतन है। आंखों का जो नूर होता है उस नूर में बैठा हुआ रतन वो हम हैं। दादी कहती है इतना नशा होना चाहिए। योग लगाओ तो कैसे? एक भूत पुजारी होते हैं, वह खतरनाक होते हैं, डराने वाले होते हैं। दूसरे होते हैं शक्तियों की पूजा करने वाले। हमारे में जरा भी देह अभिमान है, कोई भी व्यक्ति, वैभव, स्थान, स्टूडेंट में बुद्धि फंसी है तो ये भी भूत पूजा हो गई।
कितनी सूक्ष्म बात है। दादी कहती है अगर देह अभिमान जरा भी है, और देह अभिमान का रूप क्या बताया, अगर कोई भी व्यक्ति, वैभव, कोई स्थान, कोई सेवा या किसी स्टूडेंट में बुद्धि फंसी है तो ये भी भूत पूजा हो गई। इससे पावन बनने की शक्ति नहीं आ सकती। वायुमंडल श्रेष्ठ नहीं बन सकता। देवताओं का तो दर्शन करने से भक्त प्रसन्न हो जाते हैं। नौदा भक्तों को कुछ चाहिए नहीं, सिर्फ दर्शन चाहिए। तो हम ऐसे दर्शनीय मूर्त बने, ऐसा दर्शनीय मूर्त हमको बनना है। तो संगठन में पता चलता है कि कहाँ तक पुरुषार्थ किया है, अभी क्या करना है। क्योंकि संगठन में आप समान पुरुषार्थी आत्माओं को भी हम देखते हैं, जैसे रूहानी रेस हमारे बीच है, तो पता चलता है कि अन्य कहाँ तक पुरुषार्थ कर रहे हैं, मेरा कहाँ तक हुआ है और अब आगे क्या करना है। समय कहता है अब जो करेंगे वही साथ चलेगा। एक तरफ बाबा का साथ, दूसरा समय का साथ, तीसरा संगठन का साथ। बाबा, समय और संगठन, तीनों का साथ। पता नहीं आगे चल प्लान बंद हो जाए, आना जाना बंद हो जाए तो क्या हाल होगा। तो भाग्य से ऐसा संगठन मिलता है, इसका पूरा लाभ लेना चाहिए। जो भी संगठन में पुरुषार्थ के लिए हमें अवसर मिलते हैं, दादी कहते उसको छोड़ना नहीं चाहिए। आगे जाकर क्या परिस्थिति आएगी कौन जानता है, हम पहुंच भी पाएंगे या नहीं मधुबन, किसी को मालूम नहीं, इसीलिए पूरा लाभ लेना चाहिए। अच्छा, फिर प्रश्न पूछा गया कि प्लान को प्रैक्टिकल में कैसे लाएं? तो दादी ने दो मुख्य बातें बताई कि जो साक्षी होकर पार्ट प्ले करता है वो न्यारा और परमात्मा प्यार की शक्ति से लाइट माइट हो जाता है। ये कोई प्लान नहीं लेकिन प्रैक्टिकल है। अपसेट होने की आदत नहीं है, पर सब खुश रहें ये ध्यान जरूर है। बाबा के घर में जो भी आए खुश होकर जाए, ये भावना हमेशा रही है। कोई भी चीज मेरी नहीं है, इससे आत्मा बाबा का प्यार खींचने की पात्र बनी है। देखो दादी ने क्या कहा, भावना बहुत मदद करती है। तो दादी की भावना क्या रहती है, जो भी आए बाबा के घर में सब खुश होकर जाए और किसी भी चीज में कहीं मेरापन ना हो। इससे आत्मा बाबा का प्यार खींचने की पात्र बनती है। अपनी निजी शक्ति सेवा और संबंध में बढ़ती रहे, खर्च ना हो, ये कोशिश रहती है।
देह अभिमान का अंश भी होगा तो मार्क्स कम हो जाएगी। अगर सच्चा पुरुषार्थी हूँ तो फुल मार्क्स हो। पालना, पढ़ाई, प्राप्तियां जो मिली है वो हमारे चेहरे और चलन में अगर नहीं है तो शान नहीं है। बाबा से हमें जो भी प्राप्तियां हुई हैं, या हम कहेंगे पढ़ाई और पालना बाबा हमें रोज़ दे रहा है, अगर वो हमारे चेहरे चलन में झलकती नहीं है तो फिर वो रूहानी शान ही कहाँ है जीवन की। प्लान बनाने वाले बाबा के बच्चे बहुत बैठे हैं, अच्छा प्लान बनाकर हमको देते हैं। हमें बुद्धि को शांत और प्लेन रखना है। ड्रामा में सब हुआ पड़ा है। बाबा कहता भी है अगर ब्रह्मा बाबा से भी कुछ हो गया तो बाबा ठीक कर देगा, पर हमको अपनी मनमत शामिल नहीं करनी है। बस साक्षी भाव रखना है, न्यारा और प्यारा रहना है। बाबा सब आपे ही ठीक करेगा। कुछ भी बात सामने आ जाए अंदर रेडी रहें। बाबा कहता बच्ची सब ठीक हो जाएगा। ये मीठे बाबा के बोल हैं, बच्ची हो जाएगा। बाबा के बोल में इतनी शक्ति है तो मैं क्यों कहूँ कैसे होगा, कौन करेगा। आज दिन तक ये खेल देखा है, बाबा कैसे करता कराता है, ये खेल देखा है। यही है प्रैक्टिकल प्लान। अगर हम निश्चिंत हैं और निश्चय बुद्धि हैं तो बाबा का प्लान काम करता है, फिर हमें बुद्धि चलाने की ज़रूरत नहीं है। हम सब ने, कईयों ने ये अनुभव किया है ना कि बाबा कैसे अपना कार्य चुटकी में कर लेता है। तो इसीलिए दादी जी ने कहा कि ये क्यों, क्या, कैसे, इन सब उलझनों से पार होकर अपने स्वमान की सीट पर हम सेट रहें तो आपे ही हमारी याद की यात्रा सहज और निर्विघ्न बनती जाएगी। अच्छा, ओम शांति।